हेलो बच्चों, very very good morning to all of you. तो कैसे हैं आप लोग? बहुत अच्छे। तो आप सभी बच्चों का आपका छोटा सा प्यारा सा यूट्यूब चैनल Sharda Classes पर हार्दिक हार्दिक अभिनंदन है। तो चलिए, आपके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी आ गई है और आपका ट्वेल्व क्लास का डेट शीट लॉन्च कर दिया गया है बीएसईबी के द्वारा, ठीक है। ट्वेल्व क्लास का डेट शीट जो है बीएसईबी के द्वारा लॉन्च कर दिया गया है। बिहार बोर्ड के जितने भी बच्चे हैं उनको पता होना चाहिए, एक तारीख को यानी एक फरवरी को आपका किसका एग्जाम होगा, तो एक फरवरी को क्लास ट्वेल्व 2024 का कहानी है, ये नहीं कि पहले चला जाना। एक ट्वेल्व को Biology का पेपर है। दो तारीख को यानी दो फरवरी को जो है वो आपका Biology वाले के बाद मैथ वाले का पेपर है। तीन फरवरी को आपका Physics का पेपर है, भौतिकी का पेपर है। चार फरवरी को आपका संडे है, यानी कोई पेपर नहीं है, संडे को बंद रहेगा, ठीक है। पाँच फरवरी को आपका किसका पेपर होगा, किसका पेपर होगा? पाँच फरवरी को आपका किसका पेपर होगा, तो अंग्रेजी का पेपर होगा। किसका पेपर होगा? अंग्रेजी का पेपर होगा। और सबसे अच्छा दिन छः फरवरी दिन मंगलवार को किसका पेपर होगा, तो दिन मंगलवार हनुमान जी का दिन है, गदा लेके जाना है और बम्बार्डिंग करवाना है, तो उस दिन आपका Chemistry का पेपर होगा। और उसके बाद सात फरवरी को आपका हिंदी का पेपर होगा, ठीक है। यानी ये आपका डेट शीट रहा जो आपको परीक्षा के लिए बहुत बड़ा खुशखबरी बच्चे के लिए है। घबराना नहीं है, अभी अभी मेरे पास पचास से साठ दिन है, बहुत दिन है। आज से भी काउंट करें, जब जागा तब सवेरा जानता होगा। बस इतना स्टेटमेंट याद रखो, कुछ करने की आवश्यकता नहीं। करना किसको है? हमको करना है। आप लोग को मेरे साथ चलना है। ड्राइवर हम हैं, सवारी तुम लोग हो। बैठल रहो आंख बंद करके, बस एक्टिव रहना कि कहीं दुर्घटना ना हो। आंख खोल के बैठना, बस में वैसे भी आंख खोल के बैठना चाहिए बस ट्रेन में, क्योंकि आजकल हादसाएं बहुत होते रहती है। तो चलिए <clears throat> आज हम आपके बीच जो है Chemistry का एक लेक्चर लेके उपस्थित है। बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत ही ज़बरदस्त लेक्चर आपको आज हम बताने जा रहे हैं, ठीक है। और previous ईयर का बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस आपको आएंगे। आज जिस चैप्टर का मैं विश्लेषण करूंगा, मुख्य रूप से फिजिकल Chemistry का आज चर्चा किया जाएगा। और फिजिकल Chemistry में ज़्यादातर क्वेश्चंस आपको जो आएंगे, दो तीन चैप्टर से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन रहता है। आपको सॉल्यूशन मैंने पढ़ा दिया, दो दो लेक्चर सॉल्यूशन का दो दो आपको ऑब्जेक्टिव का दिया जा चुका है, अब सब्जेक्टिव का स्टार्ट भी हम लोग कर देंगे क्योंकि इसका कहानी आ गया है। तो ऑब्जेक्टिव के साथ साथ बहुत जल्दी हम लोग आपको सब्जेक्टिव से दर्शन करवाएंगे कि सब्जेक्टिव में कैसे कैसे क्वेश्चंस आएंगे, कैसे आंसर लिखना है, ये सब तरीका बताया जाएगा। और आज हम आपके बीच केमिकल काइनेटिक्स का चर्चा करेंगे, रासायनिक बल गतिकी का चर्चा किया जाएगा और इससे संबंधित बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस लेके आए हैं। क्वेश्चंस के साथ साथ बम्बार्डिंग करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का ये खूबसूरत सा प्यारा सा लेक्चर। लेकिन उससे पहले अगर नहीं दब हो तो बेटा दबाव, मैं बार बार कहता हूं, और दबाव भी, और अपने फ्रेंड सर्किल में, दोस्तों में ट्वेल्व का तो बहुत सारा बच्चा होना चाहिए। मान लो पॉलिटेक्निक का नहीं रहता है, कॉम्पिटिटिव में बहुत सारे छोटे शहर में कम मिलते हैं, लेकिन ट्वेल्व में तो भतेर बच्चा होगा, बहुत सारे हो सकता है, यहाँ हो, यूपी बोर्ड में हो, बिहार बोर्ड में हो, आपको झारखंड बोर्ड में हो। मैंने सब बोर्ड का क्वेश्चन लिया है और यहाँ पर मेंशन किया हुआ रहता है लाल रंग से, UP board, Bihar board, JAC, Jharkhand board, सब बोर्ड का क्वेश्चन हम कलेक्ट करके एक बार लाते हैं, एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। ये आपको दिमाग लगाना है क्योंकि अनुभव बहुत कुछ बोलता है और इतना प्लस का अनुभव बहुत ज़्यादा मायने रखता है, तो आपको घबराना नहीं है। और चलिए स्टार्ट करते हैं, लेकिन चैनल को सब्सक्राइब जो नहीं किया है फटाफट कर लो और मेरे ही ये स्टाइल में, मेरे ही तरह बिल्कुल सेम पैटर्न से आगे बढ़ना है। एक चीज़ और बता देते हैं, लेक्चर को देखिए, बार बार देखिए, एक बार दो बार रिपीट कीजिए, मैं विश्वास दिलाता हूँ एग्जामिनेशन हॉल में जरूर शारदा वाला आपको याद आएगा। ठीक है, एक एक चीज प्रिपेयर करवाएंगे, कोई जरूरत नहीं है इधर उधर कहीं झांकने की, कहीं मुंह मारने की आवश्यकता नहीं है, सीधा मुंह को स्ट्रेट करके शारदा के सामने रख देना। ठीक है, तो चलिए पहला क्वेश्चन हमारा क्या है, अभिकारक अणुओं को उत्पादों में परिवर्तित करने के लिए आवश्यक ऊर्जा की न्यूनतम मात्रा होती है। जैसे मान लीजिए कि मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं, ए प्लस बी मिलकर सी प्लस डी बनता है, बिल्कुल सही चीज है। लेकिन क्या आपको पता है कि ये ए प्लस बी जो आपको अभिकारक दिया गया है, जो रिएक्टेंट्स आपको ए प्लस बी दिए गए हैं, क्या जरूरी है कि A plus B C plus D बनाने के लिए व्याकुल होगा? कोई जरूरी नहीं है। क्या इंसान को जॉब नहीं होता है तो वो भूखा मर जाता है, वो जिंदा नहीं रहता है, आत्महत्या कर लेता है? ऐसी कोई बात नहीं है। वो जो करते हैं वो मूर्खों के श्रेणी में पाए जाते हैं। तो हम लोग उस श्रेणी से बिल्कुल अलग है, समझदार, होशियार, होनहार हम लोग हैं, तो उसमें कहीं कोई लेकिन किंतु परंतु नहीं होगा। तो ए प्लस बी को सी प्लस डी में बदलने के लिए पहले ए प्लस बी को क्या बनाना होता है, एक्टिव बनाना होता है। जैसे कहने का मतलब इच्छा तो इसकी है शादी करने की कि हम शादी कर ले, लेकिन किसी लड़का से अगर कोई पूछे, पुराने ज़माने में एक कहावत था, हमारे गांव की बात है या बहुत जगह आप लोग भी देखे होंगे, कुछ लोग जाते थे, हमारे गांव के मांजन थे, वो जाते थे, पूछते थे बउआ शादी करे के मन हो तो हाँ है। जैसे ही कहते थे कि शादी करे के मन है तो ये लड़का को शादी करने का मन है, यहाँ से चलो। आप फिर गए किसी से पूछ दिए कि बउआ शादी करे के मन हो तो ना, तो इसको शादी करने का मन है तो यहाँ काहे बैठे, वैसा काम नहीं करना है। करना यह है कि इसको एक्टिवेट करवाना है। और इसको एक्टिवेट जब करवाएंगे, यानी पहले आपको जैसे हाइड्रोजन का रिएक्शन बेटा ऑक्सीजन के साथ अगर हम करवाएंगे तो ये वाटर बनता है, बताने की आवश्यकता नहीं है, आप लोग जान रहे हैं ये वाटर का फॉर्मेशन करता है। लेकिन क्या हाइड्रोजन गैस हमारे एटमॉस्फेयर में नहीं पाया जाता? पाया जाता है। ऑक्सीजन गैस नहीं पाया जाता है? पाया जाता है। लेकिन दोनों को रिएक्टिव बनाना होता है, तो पहले हाइड्रोजन को रिएक्टिव बनाने के लिए एक्टिवेट करना होगा हाइड्रोजन को, और एक्टिवेट करने के लिए हम इसको एक एनर्जी देंगे और उसी एनर्जी का नाम होता है एक्टिवेशन एनर्जी, यानी सक्रियण ऊर्जा। तो आपको मिनिमम अमाउंट, यानी किसी भी केमिकल रिएक्शन के रासायनिक अभि रासायनिक अभिक्रिया के अभिकारक को प्रतिफल में बदलने के लिए एक न्यूनतम ऊर्जा की आवश्यकता होती है, और उस ऊर्जा को क्या कहा जाता है? तो एक्टिवेशन एनर्जी कहा जाता है, जो उसको एक्टिवेट करता है, सक्रिय बनाता है, और सक्रिय बनने के बाद वो किस में बदलने लगता है? प्रोडक्ट में बदलने लगता है। उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा, नो डाउट। इसको अगर एक्टिवेट करवाएंगे तो इसको पहले आपको आयंस में तोड़ना होगा, इसको भी आयंस में तोड़ना होगा, और इसको भी O two माइनस आयंस में तोड़ना होगा। जब आयंस में तोड़ेंगे तो इसको इससे इसमें लाने के लिए तो मैंने किया क्या, क्या हाइड्रोजन जो स्टेबल था उसको H प्लस में चेंज किया। इट मीन्स कि एक इलेक्ट्रॉन हाइड्रोजन से बाहर निकाला। तो हाइड्रोजन से एक इलेक्ट्रॉन बाहर निकालने के लिए मैं बताऊंगा, इलेक्ट्रोस्टेट में इस चीज को क्लियर करूंगा कि हाइड्रोजन से एक इलेक्ट्रॉन को बाहर निकालने के लिए हमने क्या किया, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एनर्जी दिए, इसको शेकिंग करवाएं, इसको बहुत सारे तरीका होते हैं जिससे इलेक्ट्रॉन बाहर करते हैं। तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एनर्जी जो रेडिएशन इसको दिया गया एनर्जी के फॉर्म में, ताकि ये आयंस में बदल गया। तो इससे यहां बदलने के लिए हमने इसको क्या दिया, तो एक्टिवेशन एनर्जी दिया। इसको भी क्या दिया, तो एक्टिवेशन एनर्जी है। दोनों को एक्टिवेशन एनर्जी दिए हैं तब ये एक्टिवेट होकर इसमें आ गया। अब ये रिएक्टिव बन गया, अब ये रिएक्टिव बन गया तो अब आपस में रिएक्ट करके किसको बना लेगा, H टू ओ, क्योंकि ये अनस्टेबल हो गया, ठीक है। तो उसी एनर्जी को क्या कहा जाता है, एक्टिवेशन एनर्जी कहा जाता है। इज इट क्लियर? बिल्कुल क्लियर हो गया होगा, नो डाउट, कहीं से कोई संदेह नहीं होना चाहिए। होशियार बनना है तो हमेशा जागते रहो, लेकिन साथ में किसको रखो, हमको भूलना मत यार। चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, किस क्रम की प्रतिक्रिया के लिए दर और दर स्थिरांक की इकाई समान होती है? बेटा रेट क्या होता है, केमिकल पूरे केमिकल रिएक्शन में नाम ही है केमिकल काइनेटिक्स, यानी अभिक्रिया का वेग। क्या वो दौड़ेगा, नाचेगा, गाएगा, झूमेगा? नहीं, बिल्कुल नहीं। उसका रेट क्या होता है, रिएक्टेंट्स किस रेट से फ्लो करके आपको प्रोडक्ट में बदलता है, रिएक्टेंट्स कितना तेजी से बदलता है, वही आपका रेट होता है। तो जैसे रेट आपका सिंपली क्या होता है, तो रेट क्या होता है, change in concentration of, change in concentration of reactants, concentration of reactants या प्रोडक्ट्स, रिएक्टेंट्स और प्रोडक्ट्स, ठीक है, यानी प्रतिफल या अभिकारक, प्रतिफल या अभिकारक के सांद्रण में परिवर्तन क्या होगा, प्रतिफल या अभिकारक के सांद्रण में परिवर्तन, किसमें, के सांद्रण में परिवर्तन, परिवर्तन, प्रतिफल या अभिकारक के सांद्रण में परिवर्तन और बट्टा टाइम इलैप्स, यानी बट्टा क्या, जो समय लगेगा इसको परिवर्तन होने में, बिल्कुल सही बात है, अगर होगा तो टाइम इंडिपेंडेंट क्वांटिटी कुछ ना कुछ रहेगा। तो चेंज इन कंसंट्रेशन, तो कंसंट्रेशन क्या होता है, मोल पर लीटर। जब इसका यूनिट लिखेंगे तो ऊपर वाला का क्या आ जाएगा, मोल पर लीटर आ जाएगा, नीचे टाइम का सेकेंड, तो मोल पर लीटर पर सेकेंड आपका यूनिट आ गया, किसका, रेट का यूनिट आया। तो आपको पूछ रहा है यूनिट ऑफ रेट, मैंने निकाल लिया। अब कहता है rate constant is same for which order of reaction. Rate constant क्या होता है, तो एक तरीका रेट का और आप जानिए कि अगर मान लीजिए कि ए आपका बी में कन्वर्ट हो रहा है तो रेट अगर लिखेंगे तो इसको लिख सकते हैं के ए लिख सकते हैं, के इंटू कंसंट्रेशन ऑफ ए। बहुत सारा तरीका हमारे पास लिखने का है, लेकिन इसको सिंपली आर बराबर के इंटू ए लिख सकते हैं और रेट कांस्टेंट यहाँ क्या होगा, तो यही आपका रेट कांस्टेंट होगा, यही आपका वेग स्थिरांक होगा। रेट कांस्टेंट आपका वेग स्थिरांक आपका ये हो जाएगा। तो के का वैल्यू पूछ रहा है कि के का मान यानी के का जो यूनिट होगा, तो के बराबर हमारे पास क्या आ गया, तो के बराबर आ गया आर बट्टा कंसंट्रेशन ऑफ ए आ गया, ठीक है। अब पूछ रहा है कि किस ऑर्डर रिएक्शन के लिए इसका जो यूनिट है रेट का, वही यूनिट के का भी यूनिट हो गया। तो रेट का यूनिट क्या हो जाएगा, मोल पर लीटर पर सेकेंड। अब यूनिट समान हो गया, तो इसमें आपको होना क्या पड़ेगा कि इसको आपको वन होना पड़ेगा, इसको क्या होना पड़ेगा, इसका वैल्यू कांस्टेंट होना पड़ेगा और वन होना पड़ेगा। तो इसका वैल्यू वन कब होगा, जब concentration of A to the power zero हो जाएगा, यानी ए का ऑर्डर जो होगा वो जीरो होगा। तो ये आपका क्या है, तो जीरो ऑर्डर है। ये किसको दिखा रहा है, जीरो ऑर्डर को दिखा रहा है। तो ये आपका जीरो ऑर्डर रिएक्शन है। तो जीरो ऑर्डर रिएक्शन में यानी शून्य कोटि के अभिक्रिया में जो वेग का यूनिट होता है, जो वेग का यूनिट होता है वही वेग स्थिरांक का भी इकाई होता है। बिल्कुल कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा, नो डाउट। मैंने इधर इसको दिखा दिया, इधर इसको दिखा दिया, तो किस ऑर्डर में होगा, तो जीरो ऑर्डर रिएक्शन में होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं और आज का हमारा अगला क्वेश्चन क्या है, कहता है शून्य कोटि के अभिक्रिया के लिए। तो बेटा ये जो आपका दिया गया है चार है, जैसे मान लो कि आपका आर बराबर क्या होता है, रेट बराबर क्या होगा, तो आर बराबर के होगा, A to the power X होगा और B to the power Y होगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपके क्या आर क्या होते हैं, तो रेट ऑफ रिएक्शन, अभिक्रिया का वेग, रेट ऑफ रिएक्शन अभिक्रिया का वेग हो गया। ए क्या हो गया, तो ये हो गया आपका concentration of A, concentration of A हो गया, और बी क्या हो गया भाई, तो कंसंट्रेशन ऑफ बी हो गया। ये जानना जरूरी है, कंसंट्रेशन ऑफ बी हो गया और एक्स क्या हो गया, एक्स क्या हो गया, तो ऑर्डर ऑफ रिएक्शन, ठीक है, ऑर्डर ऑफ ऑर्डर ऑफ ए क्या बोलते हैं, ऑर्डर ऑफ रिएक्शन। ऑर्डर है, ए क्या दिया हुआ है, ए आपका क्या दिया हुआ है, एक्स आपका क्या होगा, तो ऑर्डर होगा किसका, with respect to A, order with respect to A लिख दो direct, order with respect to A, with respect to A, with respect to A के रिस्पेक्ट में जो ऑर्डर होगा वो एक्स होगा, वाई क्या होगा, तो आपको order with respect to B हो जाएगा, order with respect to B, B के रिस्पेक्ट में ऑर्डर हो गया, और एक्स प्लस वाई यानी एन बराबर एक्स प्लस वाई क्या हो गया, तो ये ऑर्डर ऑफ रिएक्शन हो गया, ऑर्डर ऑफ रिएक्शन हो गया। ये आपको जानना जरूरी था, इतना चीज़ मैंने बता दिया। तो ये अभिक्रिया का वेग हो गया, ये क्या हो गया, आर आपका अभिक्रिया का वेग हो गया, ये अभिक्रिया का वेग हो गया। उसके बाद ये क्या हो गया, तो ए का सांद्रण हो गया, ये क्या हो गया, तो ए का सांद्रण हो गया, ये क्या हो गया, तो बी का सांद्रण हो गया, किसका सांद्रण हो गया, तो बी का सांद्रण हो गया। उसके बाद आपका ये क्या है, तो ए के सापेक्ष, ए के सापेक्ष आपका क्या है, ए के सापेक्ष कोटि आपका दिया गया है, ठीक है, और ये आपका बी के सापेक्ष आपका कोटि दिया गया है। हाँ, ये अभिक्रिया का कोटि है, किसका कोटि है, पूरा अभिक्रिया जो है, तो वो पूरा अभिक्रिया का क्या है, तो कोटि है, पूरा अभिक्रिया का कोटि है। नो डाउट आपको ये बता दिया गया ये। अब इसमें आपसे पूछ रहा है कि जीरो ऑर्डर रिएक्शन होगा तो ए का जो ऑर्डर होगा, order with respect to A भी वन होगा, order with respect to B भी वन होगा। तो इसको जैसे ही जीरो ऑर्डर में कन्वर्ट करेंगे, किस में कन्वर्ट करेंगे, जीरो ऑर्डर में, तो जितने भी रिएक्टेंट्स है तो आर बराबर क्या हो जाएगा हमारा, के हो जाएगा, ए टू दी पावर जीरो हो जाएगा और बी टू दी पावर जीरो हो जाएगा। तो जीरो ऑर्डर रिएक्शन के लिए क्या आ गया, आर बराबर, यानी कौन सा ऑप्शन होगा, A is the correct option, A is the correct option. ये भी आपको 2021 का पूछा गया क्वेश्चन है बिहार बोर्ड का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव किया जाए, अगले क्वेश्चन की ओर। मेरा अगला क्वेश्चन क्या कहता है कि प्रतिक्रिया में नाइट्रोजन हाइड्रोजन से मिलता है तो अमोनिया बनाता है। नो डाउट आप लोग जानते होंगे कि नाइट्रोजन हाइड्रोजन से मिलता है तो अमोनिया बनाता है, लेकिन जरा इस रिएक्शन को गौर से देखिए, नाइट्रोजन का रिएक्शन जब हाइड्रोजन से करवाते हैं तो अमोनिया गैस का फॉर्मेशन करता है, और यहाँ पर क्यू दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है, क्यू दिया हुआ है। रिवर्सिबल रिएक्शन है, बैलेंस कीजिएगा तो यहाँ थ्री लगा दो, यहाँ टू लगा दो, बैलेंस हो गया। अब इसको जरा गौर से आप देखेंगे तो आपको कुछ समझ में आएगा, क्या समझ में आना चाहिए नहीं आना चाहिए वो जरा ध्यान से देखिएगा, मैं आपको बताता हूँ। ये क्यू जो इसमें इस्तेमाल किया जाता है ये बेटा हीट को शो करता है, किसको शो कर रहा है, हीट, उष्मा को दिखा रहा है। तो उष्मा यानी कहने का मतलब यह है कि नाइट्रोजन हाइड्रोजन का जब केमिकल रिएक्शन करवा रहे हैं तो हीट बाहर निकल रहा है। ये क्या निकल रहा है, तो उष्मा बाहर निकल रहा है। उष्मा अगर बाहर निकलता है इसका मतलब हीट के आधार पर दो तरह का रिएक्शन होता है, एक इंडोथर्मिक होता है, एक एक्सोथर्मिक होता है। इंडोथर्मिक यानी उष्मा से उष्मा क्षेपी अभिक्रिया और एक्सोथर्मिक मतलब उष्मा शोषी अभिक्रिया, दो प्रकार के होते हैं। तो ये केमिकल रिएक्शन आपको हीट दे रहा है, तो जो हीट देता है उसको एक्सोथर्मिक रिएक्शन बोलते हैं, ठीक है, उष्मा क्षेपी अभिक्रिया कहा जाता है। उष्मा शोषी जो उष्मा को शोषण करता है, लेता है, और उष्मा क्षेपी जो उष्मा को देने का काम करता है। तो ये केमिकल रिएक्शन से हीट हमको मिल रहा है, यानी ऑलरेडी इसके पास बहुत ज्यादा एनर्जी है, ये हीट को लूज करके केमिकल रिएक्शन हो रहा है, हीट को खो करके रासायनिक अभिक्रिया संपन्न करवाया जा रहा है। और इस परिस्थिति में अगर हम इसको टेम्परेचर दे देंगे, हीट दे देंगे, तो अभिक्रिया का वेग क्या हो जाएगा, घट जाएगा। अभिक्रिया का वेग क्या हो जाएगा, घट जाएगा। जैसे मान लो कोई इंसान कंठ तक खाना खा लिया है, उसके बाद भी अगर उसको हम देंगे, खाना देते रहेंगे तो उसका खाने का दर डर से खाएगा, लेकिन एक घोट दो घोट चुपचाप चुपचाप बैठा रहेगा तो वो घट जाएगा। तो यहाँ पर भी वही होगा, तो क्या हो जाएगा, formation of N H three decrease कर जाएगा। क्यों डिक्रीज कर गया? वैसे अभिक्रिया का वेग बढ़ता है, टेम्परेचर देने के बाद अभिक्रिया का वेग बढ़ता है। आपको एनसीईआरटी बुक लिखती है, नॉर्मली एनसीईआरटी बुक लिखता है कि बाय राइजिंग, बाय राइजिंग या इंक्रीजिंग कितना, by raising 10 degree Celsius temperature, ठीक है, अभिक्रिया rate of reactions doubles to thrice, rate of reaction doubles to thrice, दुगुना से किसमें बदल जाता है, डबल्स टू थ्राइस, दुगुना से तीन गुना हो जाता है। क्या हो जाता है, दुगुना। अगर 10 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर को बढ़ा देते हैं तो अभिक्रिया का वेग दुगुना से तीन गुना हो जाता है। यानी इट मीन्स बहुत सारे बुक तो साइड बुक इसको ऐसे कवर करके लिख देते हैं सिंपली कि 10 डिग्री बढ़ाने पर किसी भी केमिकल रिएक्शन का रेट जो होगा वो लगभग लगभग डबल हो जाता है, ठीक है। लेकिन एनसीईआरटी बुक आपका जो लिखता है, जो एनसीईआरटी बुक सीधा स्टेटमेंट लिखा है एनसीईआरटी बुक, वो आपको क्या लिखता है कि 10 डिग्री तापमान को बढ़ाते हैं तो अभिक्रिया का वेग दुगुना से क्या हो जाता है, दो गुना से किसमें बदल जाता है, तीन गुना में बदल जाता है। किसमें बदल जाता है, दुगुना से तीन गुना में बदल जाता है। कब? जब 10 डिग्री बढ़ाते हैं तब। लेकिन यहाँ पर किसके कारण इतना कुछ हो रहा है, उल्टा कहानी यहाँ पर क्यों के कारण हो रहा है। ये क्यों नहीं होता तब कहानी कुछ और होता। उम्मीद है ये भी क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा, और ये भी बेटा 2020 में पूछा गया है आपका बिहार बोर्ड का क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन क्या कहता है, किसी भी प्रतिक्रिया में उत्प्रेरक, उत्प्रेरक क्या होता है वो जानो। उत्प्रेरक एक ऐसा रासायनिक पदार्थ होता है जो अभिक्रिया के वेग को क्या करता है, अभिक्रिया का जो वेग होगा, पूरे चैप्टर में वही पढ़ना है हमको, तो अभिक्रिया के वेग को कंट्रोल करता है, घटाता भी है बढ़ाता भी है, जैसी परिस्थिति रहे वैसा वो कंट्रोल करने का काम करता है, ठीक है। कैटलिस्ट कई एक तरह के होते हैं उत्प्रेरक, एक आपका धनात्मक होता है, एक ऋणात्मक होता है। धनात्मक कहने का मतलब ये हुआ कि पॉजिटिव कैटलिस्ट जो अभिक्रिया के रेट को बढ़ाएगा, और सिंपली कैटलिस्ट सामान्य भाषा में कैटलिस्ट का प्रयोग हम लोग तब करते हैं, उत्प्रेरक का उपयोग सामान्य भाषा में बताते हैं तब करते हैं जब अभिक्रिया के रेट को बढ़ाना होता है। तो ऑप्शन तो मेरे पास सब सही है, ऑप्शन तो मेरे पास इंक्रीज भी करेगा रिटार्ड भी करेगा, यानी घटाएगा भी और बढ़ाएगा भी, ठीक है, तो दोनों ऑप्शन सही होना चाहिए। लेकिन जनरल केस में हम लोग क्या करते हैं कि जनरल केस में अभिक्रिया के रेट को इंक्रीज करता है, और इसी कैटलिस्ट में जब इनहिबिटर्स को मिला दिया जाता है, इनहिबिटर यानी पॉइजनस चीज होता है, प्रतिरोधक चीज होता है जो अभिक्रिया के वेग को घटाता है। अब कैटलिस्ट करता कैसे, जैसे मान लो कोई रिएक्टेंट्स है, कोई रिएक्टेंट्स ऐसे करके घूम के आता है तो क्या बना रहा है, प्रोडक्ट्स बना रहा है, ठीक है।
कोई प्रतिफल है जो ऐसे करके। अब रिएक्टेंट्स क्या करेगा, यानी कैटलिस्ट क्या करेगा, तो कैटलिस्ट दो काम करता है, ठीक है। कैटलिस्ट का पहला काम होता है कि ये आपका एक्टिवेशन एनर्जी को कम कर देता है। क्या करता है? सक्रियण ऊर्जा को कम कर देता है। क्या कर देता है? सक्रियण ऊर्जा को कम कर देगा। सक्रियण ऊर्जा जो होगा, ऊर्जा को कम कर देगा, ठीक है। और कम करने के बाद एक दूसरा रास्ता देता है। उत्प्रेरक क्या करता है? दूसरा रास्ता प्रोवाइड करता है, दूसरा रास्ता बना देता है। जैसे मान लो कि कोई आदमी को कहीं जाना है, तो आप लोग को एक कहानी सुनाते हैं। आपको याद होगा कि गांव में भोज होता है तो अब गाड़ी हो गया, पहले चौड़े चौड़े लोग फाड़ के चला जाता है, इस चौड़ से ऊ चौड़ चला जाता था। तो चौड़ में तो कोई ट्रैफिक नहीं रहता है, तो बहुत लोग जब रोड से घूम के जाएगा तो पाँच किलोमीटर घूम के जाएगा। पाँच किलोमीटर गाड़ी से उसको देहात के रोड में जाने के लिए कम से कम दस मिनट लगेगा। अब बहुत ऐसा होता है चौड़े चौड़े दो मिनट में फाड़ के भोज खा के जब तक कि पहुंचा तब तक वो खा उ के हाँ तो तैयार है, तू कब आ गया था, आप उधर गाड़ी से निकले, हम आए, सब बैठ रहा था, खाने के लिए बैठ गए, अब तो हम लोग उठेंगे, ठीक है। तो एक रास्ता प्रोवाइड करता है। तो यहाँ पर कैटलिस्ट ऐसे करके जा रहा है, तो ये आपका एक्टिवेशन एनर्जी है, ये आपका एक्टिवेशन एनर्जी, तो बहुत ज़्यादा एक्टिवेशन एनर्जी का वैल्यू। अब इसके बाद और दूसरा कैटलिस्ट क्या करेगा, आपको कहेगा दूध तोड़ी के वहाँ काहे जा रहे हो, मेरे साथ आओ, बस इधरे से तेरे को बगल से रास्ता गया है गली से, इसी से तुमको वहीं ना जाना है, तो हाँ यहाँ जाना है, तो चलिए ऐसे ले चलते हैं इधर से। तो ये अल्टरनेटिव पाथ, तो आप देखे होंगे कि एक्टिवेशन एनर्जी इसका कम है, इसका ज़्यादा है, तो वो रेट को जनरली इंक्रीज करता है। कैसे? तो एक्टिवेशन एनर्जी को कम करके एक ऐसा रास्ता प्रदान कर देता है कैटलिस्ट। बहुत सारे कैटलिस्ट के फीचर्स है जो सरफेस Chemistry में पढ़ना है, ठीक है, उतना हम नहीं बताएंगे, लेकिन जितना बता रहे हैं ये आपके लिए सफिशियंट है, ठीक है। और इस तरह इसको इंक्रीज करने में मदद करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है किसी भी पदार्थ की प्रतिक्रिया का दर निर्भर करता है, rate of reaction of any substance किस पर डिपेंड करेगा? तो एक्टिव मास पर डिपेंड करता है। किस पर? एक्टिव मास पर। जैसे मेरे कहने का मतलब है कि आपके घर में बहुत आदमी है, लिखे, ठीक है, आपके घर में बहुत आदमी है, दस आदमी आपके घर में है भाई, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन कमाने वाला दूगो है। तो इंसान प्रार्थना किसको करेगा, गार्जियन किसको ज़्यादा वैल्यू देगा? जो कमाता है, उसी से घर चल रहा है। बाद बाकी फालतू का है तो उसको कम केयर करता है। जैसे माल मवेशी लोग पालता है, ठीक है, आपके पास भी अगर जीव जंतु को आप पालते हैं, गाय भैंस पालते हैं, तो जो गाय दूध देगा उसको बड़ा समय से अच्छा से चारा उड़ा धो दा सब काम करते हैं, क्योंकि वो दुधाऊ गाय है। बाद बाकी जो होता है दूर छोड़ो ना कोई दिक्कत नहीं, दूर छोड़ो ना कोई दिक्कत नहीं। काम करने वाला लोग घर में रूस जाए तो उसको सब मनाता है, और नहीं काम करने दूर छोड़ो ना कोई दिक्कत, एक दिन नहीं खाएगा तो क्या दिक्कत है। तो यहाँ पर भी मास तो होता है, जैसे मॉलिकुलर वेट है, ये भी एटॉमिक वेट है, इक्विवेलेंट वेट है, सारे होते हैं। लेकिन एक्टिव मास जो होता है, एक्टिव मास ही, एक्टिव मास पर आपका किसी भी पदार्थ का रिएक्शन का जो रेट होगा, जैसे मान लो कि ए और बी आपस में रिएक्ट करता है तो सी और डी बनता है, ठीक है। तो ए और बी का जो एक्टिव मास होगा, ए और बी का एक्टिव मास पर डिपेंड करेगा इसका रेट। इसका रेट किस पर डिपेंड करेगा? तो ए और बी के एक्टिव मास पर डिपेंड करेगा। और ये एक्टिव मास जो आपका होता है ये आपका मोलर कंसंट्रेशन होता है। एक्टिव मास को हम लोग क्या बोलते हैं? यही सक्रिय मास को आपका मोलर कंसंट्रेशन कहा जाता है। मोलर कंसंट्रेशन यानी मोलर सांद्रण कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मोलर कंसंट्रेशन कहा जाता है। ये आपका मोलर सांद्रण होता है। क्या होता है? मोलर सांद्रण होता है। और ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल डेंसिटी के होता है, डेंसिटी के यानी घनत्व के सीधा समानुपाती, यानी घनत्व ज्यादा होगा मोलर कंसंट्रेशन ज्यादा होगा, और मोलर कंसंट्रेशन ज्यादा है इसका मतलब एक्टिव मास ज्यादा है, और एक्टिव मास ज्यादा है, काम करने वाले लोग ज्यादा हैं, तो उस घर में ज्यादा काम होगा तो फल ज्यादा मिलेगा भाई, पैसा की वर्षा होगी, सब कमाएगा तो नहीं। तो वही चीज है कि एक्टिव मास अगर रिएक्टेंट्स का ज्यादा होता है तो अभिक्रिया का वेग जो होता है वो तेजी से होता है। अभिक्रिया का वेग क्या होगा? तेजी से होगा, और इसी को मोल पर लीटर भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? Number of gram moles per litre. Molar concentration का दूसरा नाम आपको number of gram per mole क्या कहा जाता है? Number of gram per mole भी बोलते हैं हम लोग, ठीक है, number of gram mole per litre, ठीक है। ये आपका मोलर कंसंट्रेशन, यानी एक लीटर में एक लीटर जो सब्सटेंस अगर लेते हैं उसमें कितने ग्राम मोल्स आपको पाए गए हैं रिएक्टेंट्स के, वो बढ़ेगा। इट मीन्स क्या एक्टिव मास बढ़ेगा, और एक्टिव मास बढ़ेगा तो रेट तेजी से होगा। तो किस पर डिपेंड करेगा? एक्टिव मास पर डिपेंड करेगा, काम करने वाले लोगों से मतलब है, ठीक है। अब बाराती में 500 आदमी है, सब मुँहे दिखाने वाला है, गोढ़ा समझ के बैठने वाला है, तो उससे कोई फायदा थोड़े है नहीं। काम करने वाले की सब जगह पूछ होती है, तो नेचुरल साइंस है तो इसकी पूछ होगी, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक आपका क्या है, आपको पता होना चाहिए साइंस कोई विषय नहीं है, नेचुरल साइंस एक सब्जेक्ट है। नेचर में जिंदा रहने के लिए हम लोग पढ़ते हैं भाई, नौकरी चाकरी तो अनपढ़ को भी मिलता है, देख रहा है ना, सब लेके जा रहा है, लेते जा रहा है। कहता है बिहार बोर्ड का बच्चा अंग्रेजी समझ में नहीं करता है, आ जाएगा टीचर कौन बनता है अंग्रेजी, या बीपीएससी का बहाली आएगा वो अंग्रेजी में कर देगा तो नहीं देगा बच्चा परीक्षा, बिल्कुल देगा, ठीक है। तो वो दूसरा अब कहता है प्रथम कोटि की प्रतिक्रिया के लिए टी वन बाई टू क्या होता है, तो भाई प्रथम कोटि का फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन के लिए टी वन बाई टू का मान जो होगा वो क्या होगा, zero point six nine three upon K है option, zero point six nine three upon K, बहुत सिंपल था। नेक्स्ट कहता है जो शून्य क्रम प्रतिक्रिया का प्रतिनिधित्व करता है, आपको जीरो ऑर्डर रिएक्शन का क्या लिखना है, तो जीरो ऑर्डर रिएक्शन का आपको ग्राफ बताना है। तो जीरो ऑर्डर रिएक्शन का फॉर्मूला पहले जानिए। फॉर्मूला क्या होता है, फॉर्मूला होता है ए बराबर A naught minus K T, A बराबर A naught minus K T होगा। अब इसका ग्राफ खींचना है तो बेटा हम खींच के ही दिखा देते हैं। वैसे तो बहुत सारे ग्राफ होते हैं, मल्टीपल ग्राफ होते हैं, अलग अलग टर्म में अलग, जैसे रिएक्टेंट्स के साथ लीजिएगा तो घटेगा, प्रोडक्ट के साथ लीजिएगा तो बढ़ेगा, नहीं आप कंसंट्रेशन अलग अलग टर्म टाइम के साथ लीजिएगा रिएक्टेंट्स का तो कुछ और होगा, यानी टाइम के साथ प्रोडक्ट का लीजिएगा तो कुछ और होगा। तो आपको लेना है तो मेरे पास जो फर्स्ट ऑर्डर यानी जीरो ऑर्डर रिएक्शन का ये इक्वेशन होता है, जीरो ऑर्डर रिएक्शन जो होता है यानी शून्य कोटि का जो अभिक्रिया होगा उसका ये आपका इक्वेशन होता है, फॉर्मूला होता है। तो यहाँ से अगर लिखिएगा तो ए बराबर क्या होगा, माइनस के टी आप प्लस ए नॉट हो जाएगा। आप इसको slope equation, slope intercept form के इक्वेशन के बराबर कीजिए तो y बराबर क्या हो जाएगा, एम एक्स आप प्लस सी हो जाएगा। अब क्या कीजिए तो m के जगह पर क्या आ गया तो ये आ गया m के जगह पर, और c के जगह पर क्या आ गया तो ये नॉट आ गया। अब क्या कीजिए, y बराबर एम एक्स प्लस सी का ग्राफ खींचिए, तो आप x है तो x के जगह पर t है तो यहाँ t को ले लीजिए, आ a आपका ए y है, y के जगह पर a है तो यहाँ कंसंट्रेशन a का ले लीजिए। A आपका क्या है तो प्रोडक्ट का कंसंट्रेशन है, ए किसका है तो प्रोडक्ट का कंसंट्रेशन है। अब आपको करना क्या है वो जरा ध्यान से देखिएगा। अब इसके बाद आपको क्या दिया हुआ है, ए नॉट है, तो ए नॉट क्या होता है, सी ग्रेडियंट। तो यहाँ पर यहाँ से यहाँ तक का वैल्यू मान लेते हैं कि ये आपका ए नॉट दिया गया, कंसंट्रेशन ऑफ ए आपका शुरू में इतना था, ठीक है, शुरू में इतना था। अब क्या होगा, ये घटेगा। अब क्या होगा, ये घटेगा, क्योंकि आपका m का मान क्या दिया हुआ है, स्लोप, m आपका ढाल हो गया जो माइनस के दिया हुआ है, तो यहाँ से ये घटेगा और ऐसा ग्राफ होगा, ऐसे घटेगा। हम पूरा नहीं मिला सकते हैं क्योंकि आगे कैसे क्या हो रहा है वो हमको जानकारी नहीं है अभी, तो उसको हम नहीं मिला सकते हैं, लेकिन बस आपका ऐसा ग्राफ इधर की ओर घटेगा। तो कौन सा ऑप्शन होगा, मेरे ख्याल से option C is the correct option, option C is your correct option. तो ये आपका जीरो ऑर्डर रिएक्शन है। जीरो ऑर्डर रिएक्शन आपको कौन कौन रिएक्शन होता है, तो जितने भी फोटो केमिकल रिएक्शन हो गए, जितने भी आपको फोटो केमिकल रिएक्शन होता है, प्रकाश सेंसिटिव अभिक्रिया जो होता है, ठीक है, फोटो केमिकल रिएक्शन जितने भी होंगे, फोटो केमिकल रिएक्शन जितना होगा ये हो जाएगा। एंजाइम कैटेलाइटिक रिएक्शन होगा, एंजाइम्स हमारे बॉडी से जो एंजाइम्स निकलता है उसको बायोलॉजिकल कैटलिस्ट कहा जाता है, ठीक है। हमारे बॉडी में बहुत सारे ग्लैंड्स है जिससे बहुत सारा एंजाइम्स निकलता है, वो एंजाइम्स हमारा क्या कहलाता है, तो जैविक उत्प्रेरक कहलाता है। तो आपको एंजाइम्स कैटेलाइटिक रिएक्शन जितना भी होगा वो सारे के सारे जीरो ऑर्डर रिएक्शंस होते हैं। इतना ही नहीं, आपका कोई सॉलिड के सतह पर मान लीजिए हाई प्रेशर पर किसी रिएक्शन को करवाते हैं, वो भी आपका क्या होता है, जैसे एन एच थ्री को आप तोड़ दीजिएगा तो किस में टूटेगा, नाइट्रोजन में टूटेगा और हाइड्रोजन में टूटेगा, बैलेंस भी कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सारे सॉलिड, तो ये सारे आपके जीरो ऑर्डर्स का एग्जाम्पल्स हैं। जीरो ऑर्डर्स के क्या है, तो ये सब एग्जाम्पल्स है। उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं और आज का हमारा अगला क्वेश्चन क्या है, बहुत ही खूबसूरत और प्यारा सा क्वेश्चन है भाई, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। क्या कहता है कि dx बटा dt आपका ये दिया गया है, dx बटा dt आपका ये दिया गया है। पहले मैं लिख लेता हूँ, dx बटा dt जो है वो आपको दिया गया है k H plus to the power N दिया गया। अब कहता है कि pH मान टू है, pH मान टू से एक बदल जाता है तो रेट आपका कितना हो जाता है, सौ गुना हो जाता है। तो प्रतिक्रिया का क्रम क्या होगा वही पूछ रहा है। dx बटा dt ये है, रेट आपका एक सौ गुना हो गया, ठीक है। जब pH का मान दो से कहाँ पहुंच जाता है, एक पर पहुंच जाता है, तो रेट ऑफ रिएक्शन क्या होगा पहले वो लिखिए। dx बटा dt को हम लोग रेट लिख सकते हैं, change in concentration of x with तो रेट जो होगा, r जो होगा वो किसके बराबर हो जाएगा, k H plus to the power N हो जाएगा, ठीक है। अब आपको पीएच का मान अलग अलग दिया है, तो पीएच का मान जब आपका टू देगा, पीएच का मान आपका क्या दिया हुआ है, टू दिया हुआ है, पीएच का मान टू दिया हुआ है, इट मीन्स कि H प्लस का जो मान होगा वो ten to the power minus two M के बराबर हो जाएगा। कितना हो जाएगा? तो इससे ये पता चला कि कंसंट्रेशन ऑफ H प्लस जो हो गया वो किसके बराबर हो गया, तो ten to the power minus two M के बराबर हो गया, ten to the power minus two M के बराबर हुआ। तो यहाँ से अगर रेट निकालिएगा, मान लेते हैं आर वन, तो आर वन आपका क्या हो जाएगा, तो के तो के रहेगा, H प्लस के जगह पर क्या हो जाएगा, ten to the power minus two हो जाएगा। कितना हो जाएगा, ten to the power minus two और टू दी पावर क्या हो जाएगा, एन हो जाएगा, ठीक है। अब कहता है कि पीएच का मान इतना से फिर पीएच का मान कितना हो गया, वन हो गया। पीएच का मान वन हुआ यानी कंसंट्रेशन ऑफ H प्लस जो हो जाएगा वो किसके बराबर हो जाएगा, तो ten to the power minus one M के बराबर। कैपिटल एम मोलरिटी को शो करता है, ठीक है। अब यहाँ से आर टू अगर आप निकालिएगा तो आर टू बराबर क्या हो जाएगा, के, और इधर H प्लस के जगह पर ten to the power minus one पे पावर एन है तो एन हो जाएगा, पावर एन है तो एन हो जाएगा। अब आपसे पूछ क्या रहा था, तो ऑर्डर, रिएक्शन का आपको ऑर्डर पूछ रहा है, तो आर टू को आर वन से क्या कीजिए, डिवाइड कर दीजिए। आर टू को क्या कीजिए, आर वन से डिवाइड कीजिए, या आर वन को आर टू से कर दीजिए, ठीक है। अब क्या कीजिए, आर वन डिवाइडेड बाई या R two divided by R one कर देते हैं। आर टू डिवाइडेड बाई क्या होगा, आर वन। अब R two divided by R one अगर आप कीजिएगा तब आपको क्या वैल्यू आएगा सो देखिएगा। तो R two divided by R one, तो रेट कितना गुना होता है, सौ गुना हो गया है। सौ गुना रेट है तो सौ गुना लिख दिए, यानी पहले आर टू पहले कितना था इतना, जैसे ऐसे ऐसे समझो, ऐसे समझो, ऐसे दिक्कत हो जाएगा। अब आपको क्या कहता है, रेट सौ गुना हो गया, यानी पहले जो रेट था आर वन उससे सौ गुना आपको R one, R two R one से कितना गुना है, सौ गुना ज़्यादा है, तो आर टू बराबर एक सौ गुना आर टू हो गया, ठीक है। अब यहाँ से आर टू अब बटा, ये हम नहीं कर रहे, ये अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन है, प्रश्न में ऐसा दिया गया। आर टू बटा आर वन जो हो गया वो एक सौ हो गया। अब आर टू का वैल्यू डालिएगा तो क्या आ जाएगा, के I into ten to the power minus one और टू दी पावर एन, ठीक है। और आर वन का वैल्यू हो गया के I into ten to the power minus two और टू दी पावर एन दिया हुआ है, और ये किसके बराबर है, ten to the power two के बराबर है, ठीक है। अब आपको क्या करना होगा, इसको सॉल्व करना होगा। तो जैसे ही सॉल्व कीजिएगा तो के से के गायब हो गया, अब ये ऊपर गया तो ten to the power one हो गया, और इधर टेन टू दी पावर क्या हो गया, टू हो गया, और इस पे पावर कितना है, एन दिया गया है, यानी एन बराबर कितना आ गया, तो एन बराबर टू आ गया। एन बराबर कितना आया, टू। तो कितना ऑर्डर का होगा भाई, तो दो ऑर्डर का होगा। दिस इज योर आंसर। बहुत ही खूबसूरत और प्यारा सा क्वेश्चन था। क्वेश्चन ये था कि d x upon d t बराबर K concentration of H plus to the power N था। पीएच का मान दो से जब वन हो जाता है तो रेट उसका एक सौ गुना हो जाता है। तो आपको बताना था कि उसके ऑर्डर में क्या परिवर्तन होगा, तो ऑर्डर डबल हो जाएगा, रेट सौ गुना हो जाएगा और ऑर्डर दुगुना हो जाएगा, अभिक्रिया का कोटि दुगुना हो जाएगा। कहता है यदि किसी प्रतिक्रिया का दर व्यक्त की जाती है।
तो व्यक्त किया जाएगा, प्रतिक्रिया का दर व्यक्त करना है, नहीं रेट ऑफ रिएक्शन निकालना है। आपका दिया हुआ क्या है, रेट आर बराबर रेट बराबर क्या दिया हुआ है, रेट दिया हुआ है के, ए का कंसंट्रेशन टू और बी का कंसंट्रेशन कुछ नहीं है तो वन होगा, यानी इसका ऑर्डर ऑफ रिएक्शन क्या होगा, O O R, order of reaction क्या हो जाएगा टू प्लस वन, यानी ए का जो ऑर्डर है सो और बी का जो ऑर्डर है सो, तो कितना हो जाएगा थ्री। This is your answer. बहुत सिंपल था, क्या ऑर्डर ऑफ रिएक्शन निकालना था। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, प्रतिक्रिया का क्रम होगा। ये बेटा ऑर्डर क्वेश्चन है, अल्टर है, ठीक है। क्या कहता है, the rate of reaction of the following. अब देखिए आपके पास इक्वेशन क्या है, टू एन टू ओ फाइव दिया हुआ है और ये बनता है फोर एन ओ टू बनता है और प्लस ओ टू बनता है। अब आपको क्या करना है, इसका रेट लिखना है। तो इसका रेट जब लिखिएगा तो रिएक्टेंस में माइनस लगाएंगे, जो इसका कॉफिशिएंट है वो नीचे चला जाएगा तो वन बाई टू हो गया। और यहाँ पर डी कंसंट्रेशन कितना रिएक्टेंस का एन टू ओ फाइव, अब बटा क्या हो जाएगा डी टी, ये हो जाएगा। अब प्रोडक्ट में जब लिखिएगा तो ये हो जाएगा प्लस, इसमें वन बाई फोर हो जाएगा। डी कंसंट्रेशन किसका, तो एन ओ टू का, और बट्टा में क्या हो जाएगा तो डी टी। एक और प्रोडक्ट है तो प्लस लगाएंगे, इसका कुछ नहीं है तो वन, तो यहाँ पर लिखेंगे वन बट्टा वन, क्योंकि ये वन नीचे जाएगा। और ये क्या हो जाएगा डी कंसंट्रेशन किसका ओ टू का, बट्टा क्या हो जाएगा डी टी। कोई दिक्कत? मेरे ख्याल से दिक्कत नहीं होना चाहिए। ये टू कहाँ गया तो ये टू यहाँ आ गया, ये फोर कहाँ गया तो यहाँ आ गया, और ये कहाँ आया तो यहाँ आया, ठीक है। अब प्लस क्यों लगा तो ये प्रोडक्ट के लिए लगा, किसके लिए, प्रोडक्ट के लिए लगा, ठीक है, प्रोडक्ट के लिए। और माइनस क्यों लगा तो माइनस रिएक्टेंट के लिए लगा है, किसके लिए लगा है तो रिएक्टेंट घटता है। जैसे आटा पिसवाने जाओ वो भी केमिकल प्रोसेस है, तो गेहूं पिसवाने जाओ तो गेहूं घटेगा तब आटा बढ़ेगा, तो जो घटेगा उसके लिए माइनस है, जो बढ़ेगा उसके लिए प्लस। तो ये आपका ऑप्शन आया। आपसे पूछ क्या रहा है the rate of reaction following reaction के लिए, तो one by two D N two upon D T, ये तो सही ऑप्शन है। टू आपका गलत ऑप्शन है, वन बाई फोर, यानी ये ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। और one by four N two वाला भी ऑप्शन क्या है, बिल्कुल सही है, यानी दो ऑप्शन है, ये ऑप्शन गलत है, माइनस होना चाहिए। कौन सा ऑप्शन सही होगा तो केवल आपका ये ऑप्शन जो दिया गया है, डी ऑप्शन नहीं है बेटा, ये सी ऑप्शन है, सी का ही यहाँ लिखा गया है। तो ऑप्शन आप देख लीजिएगा कौन सा ऑप्शन सही है, मैं आपको टिक कर देता हूँ। ये आपका वन बाई फोर था, क्या दिया हुआ था, वन बाई फोर था, और D N two upon D T यानी C is the correct option, ये आपका सही ऑप्शन है। ये इधर है, ये आपका सही ऑप्शन है, ठीक है। ये आपका फोर में था, ये माइनस में था, पहला वाला में माइनस होता तब वो सही होता, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। क्या कहता है, प्रतिक्रिया दिया हुआ है, H two B R two से मिलता है तो एच बी आर बनाता है। कौन सा रिएक्शन है, फोटो सेंसिटिव रिएक्शन है। एच टू बी आर टू से मिलता है तो टू एच बी आर। हाइड्रोजन जब ब्रोमीन के साथ रिएक्शन करता है तो हाइड्रोजन ब्रोमाइड का फॉर्मेशन करता है, जैसा कि रिएक्शन में दिया गया है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है, which of the following is the false. तो ऑर्डर ऑफ रिएक्शन बेटा इसका निकालो, तो इसका ऑर्डर ऑफ रिएक्शन आप अगर निकालिएगा, इसका ऑर्डर ऑफ रिएक्शन आप अगर निकालते हैं तो आपको दिया गया है, रेट दिया गया है, डी एक्स बट्टा डी टी क्या दिया गया है, के दिया गया है, और एच टू पे पावर कुछ नहीं है तो वन, और बी आर टू पे जो पावर है वो आपका दिया गया है वन बाई टू। तो इसका जो जो पूछ रहा है सब निकालते हैं। पहला में आपका क्या पूछ रहा है, ऑर्डर ऑफ रिएक्शन। तो order of, order of reaction, order of reaction यानी अभिक्रिया का कोटि क्या होगा, तो वो होगा वन प्लस वन बाई टू यानी क्या थ्री बाई टू बराबर कितना, वन पॉइंट फाइव हो जाएगा। कितना हो जाएगा, one point five. Three by two कितना हो जाएगा, वन पॉइंट फाइव हो जाएगा। यानी ये ऑप्शन आपका बिल्कुल सही ऑप्शन आ रहा है, ठीक है। अब मॉलिकुलरिटी है, तो मॉलिकुलरिटी क्या है, कम से कम दो मॉलिक्यूल्स आपस में टकराएगा तभी ये जाकर प्रोडक्ट बनेगा। तो इसकी मॉलिकुलरिटी ई भी दो गो, ई भी दो गो, ब्रोमीन ब्रोमीन से टकराए या फिर ब्रोमीन हाइड्रोजन से टकराए, तो इसकी मॉलिकुलरिटी, मॉलिकुलरिटी क्या होता है कि नंबर ऑफ एक्टिव मॉलिक्यूल्स या नंबर ऑफ रिएक्टेंट्स के वैसे मॉलिक्यूल्स का संख्या जो आपस में कोलाइड करता है, आपस में टकराता है, नहीं तो जो टकराएगा, जितना संख्या मॉलिक्यूल्स आपस में टकराकर प्रोडक्ट में चेंज करेगा वही संख्या मॉलिक्यूल्स का क्या कहलाएगा, मॉलिकुलरिटी कहलाएगा। ये क्या कहलाएगा, मॉलिकुलरिटी कहलाएगा, आनुवंशिकता कहलाएगा। तो इसका मॉलिकुलरिटी कितना हो जाएगा, तो इसकी मॉलिकुलरिटी भी आपकी टू हो जाएगी। मॉलिकुलरिटी कितना हो गया, टू, यानी ये भी आपका सही ऑप्शन है। अब कहता है by increasing the concentration of B R two, B R two के कंसंट्रेशन को चार गुना कर देना है, इसको कितना कर देना है, चार गुना। तो जैसे ही इसको आप चार गुना कीजिएगा तो फोर क्या हो जाएगा, बी आर टू हो जाएगा, और ऊपर में कितना दिया हुआ है, वन बाई टू दिया हुआ है, ठीक है। और हाइड्रोजन क्या कहता है, fourth the rate of reaction is double, यानी आर आपका, यानी एच में कोई परिवर्तन नहीं किया गया, तो के के है और एच आपका जो दिया हुआ था एच टू वही दिया हुआ है। परिवर्तन कहाँ किया गया है, तो परिवर्तन आपको किया गया है केवल उसमें, तो रेट कितना गुना हो जाएगा, तो मान लेते हैं ये are to है, इधर वाला जो है D X upon D T, इसको एज्यूम कर लेते हैं ये आर वन है, तो यहाँ पर लिख देंगे आर वन, और बट्टा में कैसे लिखिएगा तो के तो के रहेगा, ये एच टू आपका वन है वन ही रहेगा, और ये आपका बी आर टू इधर जो दिया हुआ है वन बाई टू यही रहेगा, ठीक है। तो अब आपको कट कुट क्या जाएगा, तो के से के गायब, ये इससे गायब हो गया, B R two B R two से गायब हो गया। अब ऊपर में क्या बचा, तो फोर पे पावर वन बाई टू, तो फोर पे पावर वन बाई टू आपका कितना हो गया, तो टू और टू दी पावर टू या टू टू रूट ले लेंगे फोर का, तो कितना आ जाएगा, टू आ जाएगा, और टू गुने क्या हो जाएगा आर वन, तो रेट डबल हो गया, बिल्कुल सही चीज़ है। आर टू जो हो गया वो किसके बराबर हो गया, टू आर वन के बराबर हो गया, are to to R one के बराबर, यानी ये भी स्टेटमेंट आपका सही है, तीनों का तीनों सही, यानी कौन सा ऑप्शन होगा, D is the correct option. बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था, D is the correct option. Next question देखिएगा, which of the following does not express the rate of reaction two A plus B. अब कहता है निम्नलिखित में से कौन प्रतिक्रिया की दर टू ए प्लस बी बराबर थ्री सी प्लस डी बन रहा है। तो बेटा रेट लिखो इसका, तो आर ए बराबर रिएक्टेंट के लिए माइनस, तो माइनस लिखेंगे, ये आपका नीचे तो वन बाई टू हो जाएगा, डी ए या बट्टा क्या हो जाएगा, डी ए या बट्टा डी टी हो जाएगा, माइनस वन बाई वन हो गया, और डी बी रिएक्टेंट है इसलिए माइनस लगाए, नीचे कुछ नहीं है तो वन, ये वन नीचे आ गया, अब बट्टा डी टी आ गया, प्रोडक्ट में लिखेंगे तो प्लस में one by three D C या बट्टा क्या हो जाएगा, डी सी या बट्टा डी टी हो जाएगा, ये भी प्लस में कुछ नहीं है तो वन बाई वन क्या होगा, डी डी और बट्टा कंसंट्रेशन ऑफ डी बट्टा डी टी, ये चार ऑप्शन होगा। अब इसमें देखो D C one by three D C बट्टा डी टी, ये भी सही ऑप्शन है, ये भी सही ऑप्शन है, डी ये भी सही ऑप्शन है, आम, आपका ये प्लस में था सही ऑप्शन है, ये आपका माइनस में था डी बटा डी माइनस टू, ये भी सही ऑप्शन है, यानी सब ऑप्शन सही है, एक दो तीन चार, चारों का चारों ऑप्शन क्या है, which of the following does not express, तो को गलत नहीं है। आ इसमें डी करके सब का सब does not express the rate of reaction, ये सारे के सारे ऑप्शन गलत ऑप्शन है, ठीक है। अब सही ऑप्शन कौन होगा, तो सबको सब एक्सप्रेस कर रहा है। सही ऑप्शन में मान लो कि एक ई लगा देंगे none of these, none of these, <coughs> तो आपका सही ऑप्शन कौन हो जाएगा, नन ऑफ दीज हो जाएगा। ये गलत, ये गलत, ये गलत, ये गलत, क्योंकि ये सारे के सारे सही ऑप्शन थे, तो E is the correct option, गलत ऑप्शन दिया हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है वो गौर से देखिएगा। <coughs> The specific rate constant of <coughs> first order reaction का स्पेसिफिक रेट कांस्टेंट जो है वो किस पर डिपेंड करता है। तो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन के लिए फार्मूला क्या होता है, first order reaction, first order reaction के लिए फार्मूला होता है बेटा एल एन ए बराबर L N A naught minus K T, और एल एन का मतलब होता है लॉग विथ बेस ई, और इसी को बेस टेन में चेंज कीजिएगा तो ये two point three zero three log base ten में बदल जाता है। तो इसको अगर बेस टेन में लिखेंगे तो लॉग ए बेस टेन बराबर हो जाएगा log A naught base ten आ माइनस के टी, माइनस क्या हो जाएगा के टी, और टू पॉइंट थ्री जीरो थ्री तो छूटिए गया बीच में, टू पॉइंट थ्री जीरो थ्री क्योंकि वो टू पॉइंट थ्री जीरो थ्री के मल्टीपल में आएगा। तो यहाँ पर आप लिखेंगे तो यहाँ पर एक चीज़ छूट गया, उसको लिख देते हैं टू पॉइंट थ्री जीरो थ्री बराबर टू पॉइंट थ्री जीरो थ्री, ये आ गया। अब बटा के टी। अब क्या करो, टू पॉइंट थ्री जीरो थ्री से भाग दे दो, तो भाग जैसे ही दीजिएगा आप, तो भाग देने के बाद क्या आ जाएगा, वो फॉर्मूला पहले आप देख लीजिएगा। तो जैसे ही आप भाग दीजिएगा तो क्या आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा लॉग ए बेस टेन बराबर log A naught base ten आ माइनस में क्या हो जाएगा के टी या बट्टा टू पॉइंट थ्री जीरो थ्री। ये आपको फॉर्मूला आ गया। किसका फॉर्मूला आ गया भाई, तो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन का। एक फॉर्मूला आपका एक्सपोनेंशियल फॉर्म में ये भी होता है, किसमें होता है, एक्सपोनेंशियल फॉर्म में, इसी को एक्सपोनेंशियल फॉर्म में, क्योंकि एक्सपोनेंशियल का उल्टा ही लॉगरिथमिक होता है, ठीक है। तो ये होता है, दोनों तरफ एल एन ले लीजिएगा तो वही फॉर्मूला आ जाएगा जो मैंने बताया है, वो बिल्कुल सेम चीज आएगा, ठीक है।
अब फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन में कुछ कैलकुलेशन हम आपको दिखाते हैं। 50 percent T one by two के बाद पचहत्तर परसेंट रिएक्शन कंप्लीट होगा तो टी वन बाई टू के डबल होता है। सतासी दशमलव पाँच परसेंट का अगर पूछेगा रिएक्शन कंप्लीट होने में कितना समय लगा तो ये लगेगा। निन्यानवे परसेंट में क्या होगा तो हाफ टाइम के दस गुना लगेगा, पच्चीस परसेंट में इतना हो जाएगा, ठीक है। और simple formula T one by two first order के लिए क्या होगा, zero point six nine three upon K हो जाएगा, zero point six nine three upon K. इसी से कैलकुलेट करके हम यहाँ निकाले हैं, आप भी निकाल सकते हैं या उसमें वैल्यू डाल के निकाल सकते हैं। जितने भी रेडियो एक्टिव एग्जाम्पल में क्या लिख सकते हैं, जितना भी रेडियो एक्टिव रेडियो सक्रिय अभिक्रिया होता है, नाभिक अभिक्रिया होता है, सारे फर्स्ट ऑर्डर के रिएक्शन होते हैं, नॉन कंप्लीटेबल होता है, होते ही रहता है, होते ही रहता है, होते ही रहता है, होते ही रहता है जब तक रिएक्टेंट्स खत्म नहीं हो जाए, ठीक है। तो आपसे पूछ रहा है किस पर डिपेंड करेगा, तो ये बेटा टेम्परेचर पर डिपेंड करेगा। किस पर डिपेंड करेगा, तो टेम्परेचर पर डिपेंड करने का काम करता है। उम्मीद है ये भी क्वेश्चंस आपको समझ में आ गए होंगे, नो डाउट कि आपको समझ में नहीं आया होगा। चलिए अब आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन क्या है, कहता है रासायनिक परिवर्तन, क्या दिया हुआ है, रासायनिक परिवर्तन ए टेंड्स टू बी के लिए यह पाया गया कि जब ए का सांद्रण चार गुना हो जाता है तो प्रतिक्रिया का दर दुगुना हो जाती है, प्रतिक्रिया का क्रम क्या होगा, ऑर्डर क्या होगा, वो आपसे पूछा जा रहा है। तो रेट ऑफ रिएक्शन क्या होता है वो जानो। आर आपका जो होता है वो K concentration of A to the power N है। अब कहता है कि ये कंसंट्रेशन जो है ये कितना गुना हो गया, तो चार गुना हो गया, तो रेट आपका कितना गुना हो गया है, डबल हो गया है। तो आपसे पूछ रहा है कि ऑर्डर में क्या परिवर्तन होगा, ये एन के मान में क्या परिवर्तन होगा, वही आपसे पूछा गया है। तो आपको क्या करना है, कुछ नहीं करना है, इसी में गुना भाग कर देना है। इसी में क्या कर देना है, गुना भाग कर देना है। तो गुना भाग जब कीजिएगा तो टू को टू ए रहने दीजिए और आर के जगह पर ऊपर वाला को डाल दीजिए, के डाल दीजिए, आ A to the power N है तो एन डाल दीजिए आर के जगह पर ऊपर वाला, और यहाँ क्या है के, और four A to the power क्या दिया हुआ है, एन दिया हुआ है, ठीक है। अब यहाँ से क्या होगा, के से के आपका कट गया, ठीक है, concentration of A concentration of A भी आपका क्या हो जाएगा, गायब हो जाएगा। बचेगा आपको क्या, तो यहाँ टू बचेगा और यहाँ four to the power N बचेगा, टू बचेगा और four to the power N बचेगा, ठीक है, यहाँ पर। तो अब आपको क्या करना है, अब आपको यहाँ से निकालना क्या है, तो एन का वैल्यू निकालना है। तो एन का वैल्यू कितना हो जाएगा, सो आपको दिमाग में लाना होगा। तो एन का वैल्यू तो टू पे पावर कितना डाल देंगे, टू एन अगर डाल देंगे तो ये किसके बराबर हो जाएगा, टू, अगर टू पे पावर टू डाल देते हैं तो टू पे पावर टू अगर डालिएगा तो किसके बराबर हो जाएगा, एन के बराबर। अब आप क्या करो, ऐसे अगर समझ में नहीं आता है तो हमको एन का वैल्यू निकालना है। तो एन के वैल्यू को निकालने के लिए हम क्या करेंगे, फटाफट बताइएगा। तो one by two one by four M या टू है तो ये क्या हो जाएगा, two to the power two बराबर four to the power N, तो एन बराबर क्या हो जाएगा, एन बराबर क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा। एन बराबर कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा। एन बराबर टू, नहीं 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 नहीं, गलती बात, गलती बात, बिल्कुल गलती बात। यहाँ से आपको एन का वैल्यू निकालना है तो इसको क्या करो, फोर से इसको भी डिवाइड कर दो, फोर से इसको भी डिवाइड कर दो, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, फोर लाना है तो टू डिवाइडेड बाई फोर हो जाएगा, यहाँ फोर डिवाइडेड बाई फोर हो जाएगा, ठीक है। और फोर डिवाइडेड बाई फोर दोनों तरफ कर देंगे, और इधर आपका क्या था, एन था, तो एन बराबर आपको यहाँ से कितना आ जाएगा डायरेक्ट, तो डायरेक्ट आप डायरेक्ट लिखो यहाँ से, ये आगा कट गया। अब इसके बाद इधर से अगर उलट दीजिएगा तो वन बाई टू बराबर क्या आ जाएगा, वन बाई टू बराबर one by four to the power N आ जाएगा, ठीक है। वन बाई टू बराबर one by four to the power direct N आ जाएगा, और यहाँ पर जब एन का वैल्यू लिखिएगा तो एन बराबर क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा। सॉल्व करके देख लेंगे, एन बराबर वन बाई टू आ जाएगा, एन बराबर क्या आ जाएगा, वन बाई टू आ जाएगा। कौन सा ऑप्शन होगा, फटाफट ऑप्शन देखिएगा कौन सा ऑप्शन है, A is the correct option, A is the correct option, A क्या होगा, बिल्कुल सही ऑप्शन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, प्रारंभिक सांद्रण और दर स्थिरांक वाला एक पदार्थ शून्य क्रम प्रतिक्रिया के अनुसार, शून्य क्रम प्रतिक्रिया के अनुसार, अनुसार प्रतिक्रिया करता है, प्रतिक्रिया का पूरा होने का समय आपको कितना लगेगा, वही आपसे पूछा जा रहा है प्रतिक्रिया में। तो शून्य कोटि का अभिक्रिया है, पहले बेटा जीरो ऑर्डर रिएक्शन है, कौन सा है, तो जीरो ऑर्डर रिएक्शन है। तो जीरो ऑर्डर रिएक्शन के लिए आपका फॉर्मूला क्या हो जाएगा, तो ए बराबर ए नॉट माइनस के हो जाएगा। आपको टाइम निकालना है, तो यहाँ से के टी बराबर क्या हो जाएगा, ए नॉट माइनस ए हो जाएगा, ये हो जाएगा। और टी बराबर क्या हो जाएगा, तो ए नॉट माइनस ए बट्टा के है, तो के आपका क्या है, तो कांस्टेंट है, के आपका क्या है, तो कांस्टेंट है, के आपका कांस्टेंट हो गया। अब आपसे पूछ क्या रहा है, या टाइम किस पर डिपेंड करेगा, तो टाइम जो आपका कांस्टेंट है छोड़ो, चाहे टाइम आपका किस पर डिपेंड किया, तो इतना आ गया, तो इस पूरा को हम मान लेंगे क्या, कुछ ना कुछ परिवर्तन होके आएगा ए, तो टी आपका डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो जाएगा किसके, ए बट्टा के के, किसके प्रोपोर्शनल हो जाएगा, ए बट्टा के के, यानी A is the correct option, A is the correct option, A is the correct option, बिल्कुल सही ऑप्शन आपका क्या है, ए आपका आ गया। कौन सा ऑप्शन था, A is the correct option. चलिए अगला क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं, और हमारा अगला क्वेश्चन क्या है सो देखिएगा। यदि क्या कहता है, if a graph is plotted between L N K और one by one by T और एल एन के के बीच में ग्राफ आपको खींचना है, ठीक है। तो एल एन के और वन बाई टी के बीच में फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन का, तो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन का पहले फार्मूला लिखना होगा। प्रथम कोटि का अभिक्रिया, फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन ये होता है। अब आपको ग्राफ खींचना है तो ग्राफ खींचिए, कैसे खींचेंगे जरा ध्यान से देखिएगा। मैं इसको अरेंज करने की कोशिश करता हूँ, तो लॉग ए बेस टेन हो जाएगा, लॉग ए बेस टेन है, एल एन के टर्म में है तो एल एन के टर्म में इसको चेंज कर दो। किस में चेंज कर दो, एल एन के टर्म में ही इसको चेंज करो, बेहतर रहेगा। एल एन के टर्म में जैसे ही चेंज कीजिएगा, नहीं एल एन दिया हुआ है ना लॉग विथ बेस ही ठीक था, तो क्या है log a base ten minus बराबर क्या दिया हुआ है, वैल्यू डालिए यहाँ पर log A naught base ten minus K T बटा two point three zero three दिया हुआ है, ठीक है। इसको हम अरेंज करेंगे तो अरेंज करेंगे तो क्या हो जाएगा, तो यहाँ से हम लोग लिख सकते हैं क्या, लॉग ए बेस टेन बराबर माइनस के टी बटा टू पॉइंट थ्री जीरो थ्री, ठीक है। अब प्लस में क्या हो जाएगा, log A naught base ten हो जाएगा। अब यहाँ पर इसको स्लोप इंटर वाई बराबर एम एक्स प्लस सी हो गया। अब सी के जगह पर ये आ गया, के के जगह पर आपका क्या आ गया, तो ये आ गया, ठीक है, और टी के जगह पर क्या आ गया, तो एक्स आ गया, और एम के जगह पर क्या आ गया, तो ये आ गया। अब इस ग्राफ को आप खींचिएगा तो आपको y के जगह पर क्या है, तो इधर लिखेंगे log a base ten, x के जगह पर क्या है, तो x के जगह पर t है, ठीक है। तो यहाँ पर जो a वैल्यू आएगा, यहाँ का जो मान आएगा, ये वैल्यू यहाँ पर वो किसके बराबर आएगा, तो m के बराबर स्लोप। तो स्लोप जो होगा यहाँ थीटा जो होगा, ये थीटा बराबर स्लोप बराबर टेन थीटा। तो ये टेन थीटा जो स्लोप शो करेगा वो क्या शो करेगा, तो माइनस के टी, माइनस के टी कहते हैं, माइनस के, उसी को ई ए लिखा है, ठीक है, माइनस के बटा two point three zero three, minus के बटा two point three zero three, यानी कौन सा ऑप्शन, ई ए बटा two point three zero three, यानी D is the correct option, D is the correct option. कहीं से कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए, डी इज द, और भी कोई ऑप्शन है, माइनस ई ए अपॉन इतना आर टी, ठीक है। अच्छा ई ए बट्टा आर दिया है ना, तो ये ऑप्शन नहीं लिखो, ई ए बट्टा आर दिया है तो के बराबर ई ए बट्टा आर होता है, ठीक है, B is the correct option, ठीक है, यही आपका ग्राफ है। नेक्स्ट क्वेश्चन माइनस में था, माइनस में था ना, माइनस में था ये दिया हुआ, इसलिए हम नीचे की ओर खींचे हैं, ठीक है, और ये वैल्यू जो है, ये वैल्यू ये ही आपका यहाँ पहुंचेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका <coughs> क्या आ जाएगा, प्रथम क्रम की प्रतिक्रिया का आधा जीवन काल होता है, टी वन बाई टू आपका दिया हुआ है, प्रथम कोटि की अभिक्रिया T one by two zero point six nine three upon K होता है, और ये कितना दिया हुआ है, थर्टी फोर पॉइंट सिक्स फाइव दिया हुआ है, ठीक है, इतना क्या दिया हुआ है, thirty four point six five second दिया हुआ है। क्वेश्चन एक मिनट देखने दो, thirty four point six five second दिया हुआ है, सेकेंड है आ, नहीं थर्टी फोर पॉइंट सिक्स फाइव दिया हुआ है, चलो कोई हाँ सेकेंड में ही है तो सेकेंड में रहने दो। अब इसको सॉल्व कीजिएगा तो यहाँ से आपका के क्या आएगा, तो के बराबर हो जाएगा zero point six nine three upon thirty four point six five. जब इसको भाग दीजिएगा तो फटाफट आपका दिखाई दे रहा है ऑप्शन क्या, two into ten to the power minus two per second आ जाएगा, ठीक है, यानी ये आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, किसी प्रतिक्रिया के क्रम का मान होता है, तो किसी प्रतिक्रिया का जो ऑर्डर होगा वो आपको पॉजिटिव भी हो सकता है, ऑर्डर यानी कोटि जो होगा वो आपको, वो आपका पॉजिटिव भी हो सकता है, निगेटिव भी हो सकता है, जीरो भी हो सकता है, फ्रैक्शन में भी हो सकता है, यानी गुणनखंड में भी हो सकता है। तो सारे के सारे आपको सही ऑप्शन है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, प्रथम कोटि की प्रतिक्रिया ए टेंड्स टू बी के लिए 0.0 एम दिया हुआ, अभिकारक सांद्रण पर प्रतिक्रिया का दर भी दिया हुआ है, कितना होता है, सो आप प्रतिक्रिया का आधा जीवन काल आपसे पूछा जा रहा है। बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है। A tends to B first order का रिएक्शन है, तो मैं आपको दिखाता हूँ। फर्स्ट ऑर्डर का रिएक्शन क्या दिया हुआ है, ए टेंड्स टू बी दिया हुआ है। इसका रेट क्या दिया हुआ है, तो रेट आपको दिया हुआ है two into ten to the power minus five mole per litre per second, ये आपका दिया हुआ है। ये क्या दिया हुआ है, तो रेट दिया हुआ दिखाई दे रहा है ना, बिल्कुल देखते रहेगा, इतना आपका रेट दिया हुआ है। अब इसके बाद हमको क्या दिया हुआ है, रेट भी दिया हुआ है, आर बराबर के होगा, ठीक है, और ए कंसंट्रेशन ऑफ ए जो आपका दिया गया है वो कितना दिया गया है, तो जीरो पॉइंट जीरो वन एम दिया हुआ है, यानी ten to the power minus two M दिया हुआ है, ten to the power minus two M ये दिया हुआ है। और आर बराबर क्या हो जाएगा, तो के गुने कंसंट्रेशन ऑफ ए हो जाएगा, ठीक है। आर पता है, ए पता है, तो यहाँ से हम क्या निकाल लेंगे, आर ए जब हमको पता है तो यहाँ से हम वैल्यू निकाल लेंगे के का, तो के बराबर क्या हो जाएगा, आर बट्टा कंसंट्रेशन ऑफ ए हो जाएगा। आर आपको कितना दिया हुआ था, तो two into ten to the power minus five, ten to the power minus five दिया हुआ था, और ए आपका कितना दिया हुआ है, तो ten to the power minus two दिया हुआ। ऊपर जाएगा तो two into ten to the power minus three आ जाएगा। ये किसका वैल्यू आ गया, तो के का वैल्यू आ गया। किसका वैल्यू आ गया, के का वैल्यू आपको इतना आ गया। जैसे ही के का मान निकल गया तब आपको निकालना क्या है, हाफ लाइफ, के का मान निकल गया तो T one by two first order के लिए क्या होगा, zero point six nine three upon K हो जाएगा। तो zero point six nine three upon K के जगह पर two into ten to the power minus three, ऊपर जाएगा तो प्लस थ्री हो जाएगा, यानी six nine three upon two हो जाएगा। डिवाइड कीजिएगा three four three forty seven second लगभग आपका आ जाएगा, है ऑप्शन, बिल्कुल this is your correct option, ठीक है। तो हमको ए टेंड्स टू बी था, आर दिया हुआ था, कंसंट्रेशन ए का दिया हुआ था, हमने के का मान निकाल लिया, के का पता चल गया, तो फर्स्ट ऑर्डर के लिए ये निकालिए, ठीक है। अब हम अगले क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। प्रथम कोटि की प्रतिक्रिया का अर्ध जीवन काल आपको इतना दिया हुआ, निन्यानवे परसेंट कंप्लीट होने में कितना समय लगेगा, वही आपसे पूछा गया है। बहुत ही खूबसूरत क्वेश्चन है, एक बार बेटा ट्राई मारो फटाफट, कितना लगेगा, टाइम पता है, सब चीज पता है, फटाफट निकालो। फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन के लिए आपको के का मान क्या दिया हुआ है, प्रथम कोटि प्रतिक्रिया का अर्ध जीवन काल यानी टी वन बाई टू जो है वो आपका क्या होता है, तो 6.93 आपका दिया हुआ है, ये वैल्यू आपको दिया हुआ है 6.93, तो ये आपका six point, six point nine three आपको दिया हुआ है। टी वन बाई टू होता क्या है, तो zero point six nine three upon K होता है, और बराबर क्या था, तो 6.93 आपको दिया हुआ था। कितना दिया हुआ है, 6.93 दिया हुआ है। अब यहाँ से आप के का वैल्यू निकालिएगा तो zero point six nine three upon six point nine three आपको आ गया। इसको उड़ा दीजिएगा तो ऊपर में 100 आ जाएगा, नीचे में आपको 1000 आ जाएगा, ठीक है। ये इससे कट गया, दो गो शून्य दो गो शून्य, यानी 0.1 हो गया। कितना हो गया, तो के का मान 0.1 आ गया। अब आपको फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन के लिए निकालना है, तो फटाफट फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन का फॉर्मूला निकालिए। तो फार्मूला हम जानते हैं, क्या जानते हैं, तो फार्मूला हमको पता है log A base ten, log A base ten बराबर क्या होगा, log A naught base ten minus K T बट्टा two point three zero three. अब यहाँ से आपको किसका फार्मूला निकालना है, तो टी का फार्मूला निकालना है। तो टी का फार्मूला डायरेक्ट आप निकाल सकते हैं। पहले तो ऐसा कीजिए कि इसको इधर लाइए, मैं इसको तोड़ के सिखाता हूँ। इसको इधर लाइएगा तो ये हो जाएगा प्लस में के T two point three zero three हो जाएगा। अब इधर जाएगा तो log A naught base ten minus log A base ten हो जाएगा, ठीक है। लॉग ए माइनस बी का फॉर्मूला क्या होगा, log A by log B, ठीक है। तो ये ए नॉट बट्टा ए हो जाएगा। ये फॉर्मूला भी मैंने आपको बढ़ाया है, ठीक है। और इतना, और इधर क्या आ गया, तो के टी आ गया, इधर क्या आ गया, तो के टी, तो टी बराबर ये हो गया, और बट्टा में क्या आ गया यहाँ पर, तो के आ गया, और गुना में क्या हो गया यहाँ पर, तो टू पॉइंट थ्री जीरो थ्री हो गया। टू पॉइंट थ्री जीरो थ्री इधर ले गए, इसको इसमें चेंज कर लिए, के इधर आ गया। अब के का वैल्यू है तो वैल्यू को पुट कीजिए और आंसर निकालिए, फटाफट आंसर निकालो भाई, फटाफट आंसर निकालो। तो आपका टी बराबर यहाँ से क्या आ गया, तो लॉग इतना दिया हुआ है तो लॉग रहने दो, ए नॉट को ए नॉट रहने दो। हाँ, ये कितना गुना कर रहा है, तो निन्यानवे परसेंट, यानी लगभग हंड्रेड परसेंट संपन्न हो रहा है। तो ये क्या हो जाएगा, ए नॉट बट्टा हंड्रेड हो जाएगा, पूरा घट जाएगा टोटल का टोटल, ठीक है। और के का वैल्यू कितना लाए हैं, तो जीरो पॉइंट वन लाए हैं, ठीक है। और इसको गुना कर देंगे कितना, टू पॉइंट थ्री जीरो थ्री से गुना करेंगे, तभी लॉग टेन ऊपर चला जाएगा तो इसका वैल्यू टू आ जाएगा, into two point three zero three और बट्टा में जीरो पॉइंट वन आ जाएगा, बट्टा में जीरो पॉइंट वन आ जाएगा। इसको लगभग आप गुना भाग कीजिएगा तो कितना आ जाएगा, छियालीस दशमलव जीरो छः के करीब आ जाएगा। इसको गुना कीजिएगा तो छियालीस दशमलव जीरो छः मिनट के करीब आ जाएगा। ये आपको क्वेश्चन था, बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन था। मैंने के का मान यहाँ से निकाल लिया, लॉग का फॉर्मूला लगाया, टी का यहाँ से ये निकाल दिया और के का मान ए डाल दिया, ए नॉट डाल दिया, हंड्रेड परसेंट लगभग निन्यानवे परसेंट था तो हंड्रेड परसेंट मान लिए, ए नॉट बट्टा ये फाइनल वाला, ठीक है, और फटाफट निकाल दिए। आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन देखिए क्या कहता है, शून्य कोटि अभिक्रिया के लिए, शून्य कोटि अभिक्रिया के लिए क्या होगा, तो शून्य कोटि के अभिक्रिया के लिए टी वन बाई टू का मान क्या होगा वो आपको निकालना है। तो शून्य कोटि की अभिक्रिया के लिए फॉर्मूला क्या होता है, फॉर्मूला होता है ए बराबर ए नॉट, ए बराबर ए नॉट माइनस ए बराबर ए नॉट। शून्य कोटि का अभिक्रिया है तो शून्य कोटि के लिए फॉर्मूला क्या होगा भाई, अब ये तो बताए हैं क्या था, शून्य कोटि अभिक्रिया के लिए फॉर्मूला ए बराबर ए नॉट माइनस, एक सेकेंड, ए बराबर ए नॉट माइनस के टी, माइनस के टी। अब यहाँ से के टी बराबर क्या हो जाएगा, ए नॉट माइनस ए हो जाएगा, तो टी बराबर क्या हो जाएगा, ए नॉट माइनस ए बटा के हो जाएगा। तो ठीक है, तो आपको पूछ क्या रहा है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल ए, तो directly proportional T one by two किसके बराबर होगा, तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल ए के बराबर हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन था, बिल्कुल आपको टी वन बाई टू, ये एक तो कांस्टेंट है, ये आपका क्या है, कांस्टेंट है, तो आपका टी क्या होगा, directly proportional T one by two, अर्धायु आपका डायरेक्टली प्रोपोर्शनल ए का होगा, जहां ए किसको शो करेगा, तो इसको शो करेगा। तो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, T one by two directly proportional A, A is the correct option. Next question क्या कहता है, किसी प्रतिक्रिया में भाग लेने वाले अणु के लिए न्यूनतम आवश्यक ऊर्जा कहलाता है। तो अभिक्रिया अगर जो भाग लेगा, पार्टिसिपेट करेगा, रिएक्टेंट्स जो केमिकल रिएक्शन में पार्टिसिपेट करेगा, उसके लिए सबसे कम एनर्जी कौन सा एनर्जी चाहिए, तो थ्रेशोल्ड एनर्जी चाहिए। कौन सा एनर्जी चाहिए, थ्रेशोल्ड एनर्जी चाहिए। ये थ्रेशोल्ड एनर्जी क्या होता है, यानी जिस किसी के पास भी थ्रेशोल्ड एनर्जी होगा वही केमिकल रिएक्शन में पार्टिसिपेट कर सकता है, अदरवाइज नहीं कर सकता। तो थ्रेशोल्ड एनर्जी जो आपका दिया गया है, थ्रेशोल्ड एनर्जी माइनस कौन सा एनर्जी, एवरेज एनर्जी जो होता है वो आपका average kinetic energy minus average kinetic energy जो होगा वो आपके किसके बराबर होता है, तो एक्टिवेशन एनर्जी के बराबर होता है। किसके बराबर होता है, तो एक्टिवेशन एनर्जी के बराबर होगा। ठीक है, ये आपका तो न्यूनतम ऊर्जा, जो ऊर्जा लेने के बाद कोई भी रिएक्टेंट्स केमिकल रिएक्शन में पार्टिसिपेट कर सकता है, वो कौन सा एनर्जी होगा, तो this is called threshold energy. वह न्यूनतम ऊर्जा जो किसी रिएक्टेंट्स के पास पाया जाएगा तो रासायनिक अभिक्रिया करना शुरू कर देगा, वो आपका एक्टिवेशन एनर्जी होता है। कौन सा एनर्जी होता है, एक्टिवेशन एनर्जी। नेक्स्ट कहता है the scope of graph plotted between log K versus one by A, ये तो अभी बताए हैं माइनस ए बटा टू पॉइंट थ्री, इससे पहले भी ये क्वेश्चन था बिल्कुल। क्या कहता है the chemical reaction H two I two को मिलाएंगे, ये भी फोटो केमिकल रिएक्शन है। एच टू हाइड्रोजन को आयोडीन के साथ मिलाया जाता है तो हाइड्रोजन आयोडाइड बनता है। ठीक है, संतुलन स्थिरांक के निर्भर करता है, तो संतुलन स्थिरांक के इसका किस पर निर्भर करेगा, तो टेम्परेचर पर निर्भर करेगा। किस पर निर्भर करेगा, टेम्परेचर। फोटो सेंसिटिव रिएक्शन है, यानी फोटो सेंसिटिव यानी फोटोन की आवश्यकता होगी, लाइट की आवश्यकता होगी, लाइट की और फोटोन की आवश्यकता होगी, इट मीन्स क्या टेम्परेचर की आवश्यकता होगी। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा आपका, तो बिल्कुल टेम्परेचर बिल्कुल सही ऑप्शन आपका होगा, नो डाउट कि नहीं होगा। अब अगले क्वेश्चन की ओर मूव किया जाए।
हमारा अगला क्वेश्चन क्या कहता है, निम्नलिखित में से कौन सी प्रतिक्रिया फोटोकेमिकल रिएक्शन है? तो फोटोकेमिकल रिएक्शन आपका कौन सा होगा, ये रिएक्शन होगा। वैसे बहुत सारे रिएक्शन है, सी एच फोर को सी एल टू के साथ करवाइएगा, यानी वैसा रिएक्शन जो फोटोन के द्वारा प्रभावित होता है, ठीक है, वो सारे रिएक्शन फोटोकेमिकल रिएक्शन है। ये फोटोकेमिकल होगा, नहीं होगा, नहीं होगा, नहीं होगा, ठीक है, ये तीनों आपका नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, कहता है the unit of rate constant for first order reaction. तो फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन के लिए रेट कांस्टेंट का यूनिट लिखना है, तो क्या होगा भाई, बड़ा आसान क्वेश्चन है। क्या होगा, केवल टाइम होगा, केवल टाइम होगा, यानी पर टाइम पर सेकेंड फर्स्ट ऑर्डर के लिए। फर्स्ट ऑर्डर के लिए क्या आएगा भाई, टी बराबर टी वन बाई टू बराबर क्या हो जाता है भाई, जीरो पॉइंट सिक्स नाइन थ्री ऊपर तो कांस्टेंट है, नीचे में के है, ठीक है, नीचे में क्या है के, तो के बराबर क्या हो जाएगा जीरो पॉइंट सिक्स नाइन थ्री, अब बट्टा क्या आ जाएगा टी वन बाई टू, और इसका यूनिट क्या होगा सेकेंड, ये ऊपर चला जाएगा तो क्या हो जाएगा पर सेकेंड, यानी दिस इज योर आंसर, ठीक है। टाइम पर क्या कहता है, किसी प्रतिक्रिया की आधा जीवन, आधी जीवन अवधि आधी हो जाती है। क्या कहता है, आधी जीवन अवधि आधी हो जाती है क्योंकि अभिकारक का प्रारंभिक सांद्रण दुगुना हो जाता है। तो कहता है प्रतिक्रिया का क्रम half life period of a reaction is half, half life reaction आधा हो जाएगा क्योंकि इनिशियल कंसंट्रेशन रिएक्टेंट्स का डबल हो जाएगा। तो पूछ रहा है कि ऑर्डर जो रिएक्शन का होगा वो क्या होगा, वही आपसे पूछा जा रहा है। फटाफट इस क्वेश्चन, इतना क्वेश्चन तो हम ही आपको बताए हैं। T one by two two है तो आधा होगा तो कैसे क्या होगा, तो देखो टी वन बाई टू आपका कहता है कि इतना था, अब टी वन बाई टू क्या हो जाएगा तो आधा हो जाएगा, टी वन बाई टू क्या हो जाएगा आधा हो जाएगा। तो करो भाई टी वन बाई टू, तो T one by two directly proportional किसके हो जाएगा, T one by two directly proportional हो जाएगा वन बट्टा A to the power N minus one, A to the power कितना एन माइनस वन के बराबर होगा। A to the power one minus N आपको दिया हुआ है और उसके बाद आपसे पूछ क्या रहा है, टी वन बाई टू टू है, टी वन बाई टू ए बट्टा एन माइनस वन है, तो टी वन बाई टू तो एन माइनस वन, तो ये कितना ऑर्डर रिएक्शन के लिए आता है, तो ये सेकेंड ऑर्डर रिएक्शन के लिए आएगा। सेकेंड ऑर्डर रिएक्शन कितना ऑर्डर के लिए, तो सेकेंड ऑर्डर रिएक्शन के लिए टी वन बाई टू किसके बराबर होगा, वन बट्टा A to the power N minus one. इसका मतलब कि इसका जो ऑर्डर ऑफ रिएक्शन होगा, order of reaction O O R जो होगा वो कितना होगा, दो होगा। कौन सा ऑप्शन होगा, C is the correct option. अब कहता है the rate of first order reaction, the rate of first order reaction is ten to the power minus two minute. ये आपको कितना दिया हुआ है, ten to the power minus two minute. Half life period of the reaction, तो टी वन बाई टू के दिया हुआ है, टी वन बाई टू ये होता है, ये डाल देंगे, कौन सा ऑप्शन होगा, तो बिल्कुल आपका B is the correct option, sixty nine point three B is the correct option. इस प्रकार आपका बहुत ही प्यारा सा छोटा सा जो क्वेश्चन था वो आपका क्या हो गया, ख़त्म हो गया। नो डाउट कि आपका एक एक क्वेश्चन क्या किया हमने ख़त्म कर दिया। अब हम लोग सब्जेक्टिव पर भी फोकस करेंगे। अब आप लोग को क्या करना है, हंसते खेलते मुस्कुराते पढ़ते रहना है। तब तक के लिए best of luck, thank you. लेकिन अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जाते जाते बटन ज़रूर दबाएगा। ये लेक्चर आपको बिल्कुल कंटिन्यू मिलेगा। अब आपको डबल हो जाएगा एग्जामिनेशन आपका 6 फरवरी को आपका एग्जामिनेशन है Chemistry का। तो तब तक के लिए आज से ही best of luck, thank you.